सब्सक्राइब नहीं किता तो प्लीज कर लो बेल आइकन नूँ प्रेस कर लो ता जो अपडेट समेश से मिल सके तशुरू कर दिए अग्रिक Carry Salon सेंसर इज कंडुक्तरद आफ्टर एवरी देखो जो अग्रिकल्चर सेंसर लोंदि अधिकwang कर दीए आ किनने साला बाद कंडुक्त करवाई जांदिए तो सब तो पहला था एही समझो के अग्रिकल्चर सेंसर्स करवाई जांदिए नैशनल Commission on agriculture on agriculture census which of the following is an annual crop देखो इन विच्चो केड़ी एक annual crop है सब तो पहला था एह समझो कि जो crop है ठीक है according to life cycle किन्ने तरांदी होंदी है तो देखो जो crop है according to life cycle एह 10 तरांदी होंदी है एक होंदी है annual crop ठीक है और एक होंदी है है अपने कोले बाइनियल क्रॉप और एक होंदी है अपने कोले पैरेनियल क्रॉप तो एह 30 तरांदी होंदी है actual देवेच annual crop देवेच जो crop है उननों ग्रो करन दे लेई जो है उस six month तो लेके one year तक दा जो है उसमा लग दे बैनियल क्रॉप दे वेच one year तो लेके two year तक दा समा और बैनियल क्रॉप दे वेच जिड़ है ओ वन एर तो लेके two year तो लेके three year तक दा जिड़ है गया ओ समा लग ज़ए ग्रो करन दे वेच लूण आने फुच्या है के एन्वल क्रॉप केड़ी है जिन्हों ग्रोथ करन दे लिए वन एयर दर समा लग दा है तो ओ है शुगर केड़ी तो इस कोश्चन दा राइट अंसर है ए और तो अनू पता ही है कि सब तो ज्यादा जो शुगर केड़ी है ओ यूपी परड्यूस करता है पूरे इंडिया दा 46. 6.98 परसेंट जो है ओ शुगर केन कला यूपी ही परड्यूस करता है अगर मैं गल करां बैनियल क्रॉप उना क्रॉप दी जिनन नू ग्रोथ करन दे लिए टू इयर दा जो समय ओ लग जांदा है तो दे वेच नॉर्मली अनियन वगेरा जो है ओ आजेगा और पैरेनियल क्र चर्मिक, बलैक पेपर वगेरा आ जानगे विच अफ़ दा फॉल्लीं टाइप्स अफ इकनॉमिक अटिविटी इस एगरिकल्चर देखो इनन विच्चों जो एगरिकल्चर है ओ केडी एक्टिविटी नू डिल करता है जो इकनॉमिक एक्टिविटी आए इस साथे को रहे प्रैम्री एक्टिविटी, टर्शरी एक्टिविटी, स्कैंडरी एक्टिविटी, तो एक्रिकल्चर इनना विचों कि इस एक्टिविटी ना सबन्देता है। देखो, अगर मैं तुहान नूँ एकनोमिक सेक्टर दी गल करा, तो आपने को ले तेन तरांदे एकनोमिक सेक्टर होंते हैं, एक हुंदा है प्रेमरी सेक्टर, एक हुंदा है स्केंडरी सेक्टर, और एक हुंदा है टर्शरी सेक्टर, जिसनों तुसे सर्विस सेक्टर भी बोल देनें देखो जो प्रैमरी सेक्टर है एज वेचे डील किता जानता है राउ मटिरियल तो राउ मटिरियल सानों कौन प्रवाइड करता है एकरिकल्चर फिशिंग और हस्बैंडरी वगेरा जो यह देविच आजेगा हुन स्केंडी सेक्टर की हैं स्केंडी सेक्टर देविच जो राउ मटिरियल है इसनों कनवर्ट किता जानता है प्रीशींग गुड्स देविच और मटीरियों काउच कर यह कांवार्ट क कर दा isy तो सकन्दी सटर दा पार्ट तुम्द है इंडस्ट्री और तीसा है अपने कोले टर्शरी यह सर्वी सेक्टर तो एदे विच कौन आ जेगा तो देखो एदेविच बैंकिंग which of the following are known as horticulture crop देखो इनना विचो केडिया होटी कल्चर क्रॉप है तो होटी कल्चर दे वेच असी की कर दे हैं fruit and vegetables दी जो है वोग श्टडी कर दे है तो इस question दर राइट अंसर भी की बनेंगा D बनेंगा the science concerned with cultivation of grapes देखो grapes दी जो cultivation है उसनी science नों की क्या जन्दा है किस मतलब science दी ब्राजना ले concern कर दे तो याद रख्यो जो grapes दी production है उसनों असी वीटी कल्चर बोल दे है तो इस question दा राइट अंसर है B वीटी कल्चर और उलेरी कल्चर की है देखो उलेरी कल्चर दसबंद है उनना प्लांट्स दे नाल जो नौन वुडी है नौन वुडी प्लांट्स वेजीटेबल्स दे जी में आपका कह दिये के कदू, तोरी तो उनना दिया जो वेला हुं दिया है ठीक है उनना दी ही प्रडक्शन उनना दी ही कल्टिवेशन नौ असी पॉलेरी कल्चर बोल दी हॉर्टी कल्चर तो नौन पता ही है के हॉर्टी कल्चर वेजीटेबल्स दी डील किता जन्दा है देखो, जो रेड़ सॉयल है एदे वेच फासफोर्स एंड नैट्रोजन दी जड़ी है वो कमी पाई जन्दी है जदो के पुटाशियम या पुटाश बहुत जादा मात्रा वेच तो नौनू रेड़ सॉयल दे वेच देखनू मिलेगा इस कोश्चन दा राइट अन्सर है और इस दा कलर रेड़ के उन्द है तो आईरन करके इस दा कलर रेड़ उन्द है और यह ज़्यादा तर मतलब जड़ा है गया है वोल्कैनिक जो रॉक है उन्हा तो ही रेड़ सॉयल जड़ी है ओ बन दिये तो इस question the right answer है B Soil moisture is measured by तो देखो जो मिट्टी दे which moisture होएगा उसनों measure करन दे लिए केड़ा instrument यूज़ किता जानदा है तो देखो जो soil the moisture यूज़ करना है तो इस दे लिए जो मतलब device है ओ है tensiometer तो इस question the right answer है C अगर barometer देखाल करिये तो तो अनूँपता ही है कि barometer जिड़ा है कि ओ atmospheric pressure जो हुंद है उसनों measure करन दा काम करता है ठीक है hygrometer देखाल करना तो hygrometer जिड़ा है ओ measure करता है कि हुमिडिटी नूँ और rain gaze तो अनूँपता ही है कि rain नूँ measure करन दे लिए जिड़ा यूज किता है जन्द है तो इस question the right answer है C Which soil are formed from chemical decomposition of rock देखो rock they decompose हों तो ठीक है जो मतलो soil बन दी है उसनों की बोल दी है तो देखो जो rock they decompose हों तो soil बन दी है उसनों सी letrite soil जो है वो बोल दी है तो इस question the right answer है और जो letrite soil है एक्चुल दे विच जो दो ही इस दे विच नमी खतम हों दी है ठीक है जो दो ही इस विच नमी खतम होगी है बहुत ज़दा hard हो जन्द है जिस करके letrite soil जेड़ी है वो bricks दे ले ही यूज किती जन्द है और I think letrite दा meaning ही जेड़ा है वो brick हुंदा है उस तो बाद black soil दी गल करिए जिन्हों रगूर soil भी बोल दिया है और तो अनू पता ही है कि एक cotton दे ले यूज किती जन्द है अच्छा letrite soil तो अनू किते मिलेगी तो याद रख सकते हैं letrite soil तो हनू माहरास्ट्रा अला एरिया और इद्रो करनाट का अला एरिया जिड़ा है कि उत्त तो हनू एह जो है ओ लेट प्राइट soil मिलेगी विच एरिया इन इंडिया इज नौन एज राइस बॉल देखो मतलब इंडिया दे किस एरिया नू असी राइस बॉल दे नानाल जानते हैं तो देखो ए एरिया है अपनी को ले कृष्णा गोदावरी डेल्टा रिजन दा ठीक है तो कृष्णा गोदा और प्रोटी एज देखो उडिच आघा साफ किसलो कोई इस ब्लेक हाट चतब डीक होई 보енलाश, तो याद रखियो जथा थो मक्नान क도 किसलो दुष्णा जान जानते है। उससे दी कमी करके ही मतलब A disease हों दी है तो इस question दा जो right answer है A है D which among the following is are correct about the oil seed देखो इनना विचो केडी statement oil seed they regarding correct है पहला जो among seeds है जो oil seed है of soya bean and ground net वो खरीव क्रॉप है मतलब simply soya bean और ground net जो crop है एक खरीव क्रॉप देए मिच गिनी जन्दी है और जो mustard है A वी एक तरह देए oil seed है तो जो mustard है ठीक है A रभी क्रॉप है तो इनना विचो केडी statement correct है तो देखो इनना विचो दोनों statement जड़ियां वो correct है क्योंकि soya bean और ground net एक खरीव क्रॉप देए चांदी है और जोदो के mustard जड़ा A रभी क्रॉप देए चांदी है और तिन्नों ही एक तरह दे oil crop है या oil seed है मतलब इनना दे जो seed है उनना तो oil जड़ा है वो produce किता जाएगा loose submit is disease of which crop देखो जो loose submit है a disease है और a disease जड़ी है गी है और किस disease है किस crop the disease है तो याद रखे हो a loose submit जड़ी है a wheat these disease है तो this question the right answer है a और a wheat the disease जड़ी है a fungus करके ही हुंदी है और यह तो आनू दसना के यह बार ले दे वेचवी बार ले दे वेचवी तो आनू loose submit नाम देख देखनू मिल सकते तो इस question the right answer है a which one of the following statement is are incorrect as regard to commercial farming देखो इनना वीचों उनना ने पुच्छा है कि केड़ी statement incorrect regarding to commercial farming ठीक है use of heavy doses of the modern inputs देखो जो मतलब commercial farming है अपनों पता है कि एदे वेच जो है oh modern tools use किते जन्दे ठीक है modern जो pesticide use किता जन्दे है ठीक है growth वदान दे ले ठीक है crop the growth वदान दे ले यूज किता जन्दा fertilizer यूज किते जन्दे डिफरेंट डिफरेंट तरह दे तो ए स्टेटमेंट तां कुरेक्ट है crop और जो crop उगाई जन्दी है और नॉर्मली सेल दे लिए ठीक है वेच दे लिए जन्दी है तो एवी स्टेटमेंट और कुरेक्ट है family members are involved in growing crop देको जो crop है जो commercial crop है ओ दे उन्हों grow current दे ले जो family member है और भी farming दे वेच इन्वाल्व मुंदे है नहीं तो ए स्टेटमेंट रॉंग है actual दे वेच एक condition जड़ी है ओहो तो हमनों सबस्टेंस फार्मिंग देविच देखनों मिल दी है उस तो बाद प्रैक्टिस और लार्ज लैंड होल्डिंग बिल्कुल जो लार्ज लैंडव पैच है उत्ते ही ए अग्रिकल्चर किता है मतलब ज्यादा एरिया जड़ा है खेत दा ओधे वेच अ कमर्शियल क्रॉप टू ग्रो देखो ओ केड़ी क्रॉप है जेड़ी ग्रो करंदे लेही एक साल लगां दिया है तो ओ है शुगर केंट तो इस कोश्चन दा राइट अंसर है ए इन मद्या परदेश चूमिंग इस कार्ड देखो मद्या परदेश ते वेच जो चूम केती है ठीक है उसनों किस नानल जाने जन्द है तो मद्या परदेश ते वेच जो चूम केती है उसनों बेवार बोल दे तो इस कोश्चन दा राइट अंसर है ए और इसनों जो है एक न उसनों रोका भी बोल दिया है और ए रोका ब्राजील देवेच बोले जन्द है और मिलपा जो है मिलपा बोले जन्द है मेक्सिको देवेच उस्तो बाद कुनो को ए वेंजियोला देवेच बोले जन्द है और उस्तो बाद है अपने को ले मैसौल और ये जानी के सैंट्रल अफ्रिका दे वेचे बुल्या जंद है और जो अपने को लेडांग है ये बुल्या जंद है इंडोनेशिया दे एरिये देवेचे ठीक है तो एक चूम खेती नू अलग-एलग नावानाल जाने जंद तो ओम वे तो अनुन दासते की केरे केरे नाम की इस देश्टे वेचर चूम खेती लई या अबर्न आंड सब्स आ शुम किते जन दे व्युकम साइर में किसाने क्रेडिक सांट क्रेडिक का टो इस क्सें ने एंचिया बैंक वह इसकंट्रीमिन Prozent कि अ आगस्त record ने दिबेच बाइं इंडिया बैंक वैट्टुड़ू और जो स्कीम है इस दी जो रेकमेंडेशन दिती सी ओ किस कमेटी ने दिती सी तो आर वी गुपता कमेटी ने जो रेकमेंडेशन है ओ दिती सी तो इस कोश्चन दा राइट अंसर है ए मैच दा फॉल्वीं सेटे इस लिस्ट वॉन दे विच रेवलुशन देती है और सेट टू देविच साथे को लिए ओर एवलुशन किसना रेट ए इगल किती है तो दे लेना है सेट वन न पास्ट मानसे सरे सब तो पहला आपने ब्ल्यू रेवलुशन टो अनून पताई है कि लिए ब्ल्यू रैवलुशन जेड़ाई फिश परडक्षन बेh लगता यूज किता जंद जना, लिए फिश परड़क्षन डे लिए blue revolution आया सही और ये भी तुसी याद रखना है कि blue revolution दे जो फादर मनने जन्दे है ओ कौन है तो ओ है हीरा लान चोधरी उस तो बाद है silver revolution तो एक उस silver revolution दा सबन्द है agnal ठीक है और इस दे फादर मनने जन्दे है इंद्रा गांदी white revolution सबन्दों पता है कि ए मिलक नाल सबन्द है और इस दे फादर मनने जन्दे है वरगीस Korean उस तो बाद है yellow revolution और yellow revolution दी गल करां तो yellow revolution जिड़ है इस दे सबन्द है oil seed production देना तो इस question दा जो राइट अंसर बनेंगा ओ बनेंगा B The growth of plant is measured by देखो जो growth है plant दी ए मेजर किती जन्द है किस बलनो तो देखो जो growth है plant दी ए मेजर किती जन्द है क्रिस को गराप बलो तो इस question दा राइट अंसर है D देखो एदे वेच जो tensiometer है यह तो अनू पता ही है कि soil measure soil moisture जो है उसनू measure करन ली यूज किता जन्द है ठीक है उस तो बाद animal meter दी गल करां तो animal meter दा जो सबन्द है A है wind दी speed and direction देना तो wind दी जो speed है और direction है ए मेजर किती जन्द है उस तो बाद candle stock दी गल करिए stocks दी गल करिए तो A जो sunshine है उसनू record करन दा काम करता है ठीक है और क्रिस्को graph तो अनू पता ही चल गया कि growth of plant जेड़ा है उँ major करन ली यूज किता जन्द When was the forest conservation act was passed in India देर काफी important question है कि forest जो conservation है act पास होया सी एक कदों पास होया सी तो याद रखना है ए 1980 देवेचे पास होया सी तो इस question दा right answer है The plantation agriculture is the type of देखो जो plantation agriculture है plantation agriculture दा मतलब किया है कि जो large land है ठीक है large area है जो ओदेते एको तरांदी crop जेड़ी है वो उगाई जन्दी है उसनों से plantation agriculture बोल दिया और plantation agriculture जो पार्ट है और commercial agriculture दा पार्ट मनने जन्द है तो इस question दा right answer है wheat protein is called as देखो जो wheat देवेच प्रोटीन तो अनों मिल दा है तो wheat दा जो प्रोटीन है उस दा नाम किया है तो याद रखना है उस दा नाम है gluten तो इस question दा right answer है ठीक है wheat protein is called as a gluten factor influencing the crops cultivation देखो जो factor है influence कर दिया crop cultivation वो केड़े केड़े हो सकते हैं तो crop cultivation नों प्रवावित करने वाले जो फेक्टर है वो केड़े केड़े हैं तो देखो temperature बिल्कुल rainfall भी हो सकती है और fertile soil भी हो सकती है जिननी fertile soil होएगी उनी ही crop the cultivation अच्छी होएगी temperature ते depend करदा है ठीक है cultivation बिल्कुल और rainfall भी डिपेंड करता है तो इस question दा जो राइट अंसर है एं डी name the term given to the land on which the crops are grown देखो उस जमीन उस लैंड नू की बोल दिया है जिते crop जेडिया हो ग्रो करवाई जन दिया है crop जेडिया हो उगाई जन दिया है तो उस जमीन नू की बोल दिया तो उस जमीन नू बोल दिया अरेबल तो इस question दा राइट अंसर है एक रॉप्स आर क्लासिफाइड बेस्ट ऑन क्लाइमेट दे क्लाइमेट दे अदार थे ठीक है crops जेडियां ओ किन्ने तरणदियां होंदी है तो देखो crops जेडियां है यह क्राइमेट देदार्थे ओ दो तरणदियां होंदी है जिननों असी tropical अते temperate crop दिनानल जानती है तो इस question दा right answer है ए देखो जो tropical crop है जो ग्रो करंदे ले इननों जो मौसम चाहिदा है ओ होट चाहिदा है ठीक है यह कहलो के वार्म जो है ओ टैंपरेचर चाहिदा है और यह दे विच्छ जो ट्रॉपिकल जो क्रॉप है ओदे विच्छ तुस्ही राइस शूगर केन जवार बगएरा उगा सकते हूं और जो टैंपरेट है ठीक है एदी लही जो climate है ओ पूल क्लाइमेट जेड़ा है ओ चाहिदा है ठीक है और एदे विच्छ तुस्ही राइस अगा सकते हूं नॉर्मली वीट रूगा सकते हूं ठीक है ओट्स रूगा सकते हूं ग्राम क्लासिफाइड किता जंद है ट्रॉपिकल अते टैंपरेट इन मॉडरन टर्मलाजी पैडलाजी इस दा स्टडी आफ तो देखो पैडलाजी जेड़ा है ओ स्टडी है सॉल थी मिट्टी दी स्टडी नू ही असी पैडलाजी बोल दिया तो इस कोश्चन दा राइट अंसर है बी एगरिकल्चर इज इन डैश लिस्ट आफ दा लेजिसलेटिव सेक्शन तो अनू सब नू पता है कि अपने जो सवधानिक तौरते तिन लिस्टां इंटेड्यूस कितियां जांदी है ठीक है जीदे वेच साढ़े को ले यूनिन लिस्ट उन दियें फिर स्टेट और फिर कॉंकरन्ट लिस्ट होंदी है आगर गल करिए यूनिन लिस्ट दे वेच जो टौपिक होंदी है उन्हा ते कनून बनाओधाद कार की दे कुले हुंदा है सेंट्र को ले स्टेट लिस्ट ते वेच जो टौपिक हुंदी है उनना ते कनून बुनाओदा अदिकार की दे को ले हुंदे है और इस कंडिशन वेच गल करिये एग्रीकल्चर जेड़ा है उगिस लिस्ट दे वेच आंदा है तो याद रखें तो यह स्टेट लिस्ट दा पार्ट है और ए से विच उमंग दा फॉल्विंग आर फाइबर क्रॉप इनना विचो केडिया दो फाइबर क्रॉप से तो दिखो फाइबर क्रॉप चेडिया ओ है जूट एंड कॉटन तो इस कोस्चन दा राइट से रहे बी और कॉटन तो अनूपते ही है के गुजरात जैड़ा है ओ पूरी दा इंडिया दा कॉटन ओ गुजरात ही करता है विच अफ दा फॉल्विंग इस नोट मैच्ट करेक्टली इनन विच ओ केड़ा जो है ओ क्रेक्टली मैच नहीं करता रभी क्रॉप शूगर केन ग्राउंड नट रभी क्रॉप मस्टर्ड बाले जैद क्रॉप पंपकिन कंकुम्बर आते खृफ क्रॉप जड़ी है बाज़ा आते राइस देखो इस कोश्चन दा राइट अंसर है ए बिकॉज जो जूगर केन ग्राउंड नेट है ए कैश क्रॉप है ना के अग्रवि क्रॉप है तो इस कोश्चन दा राइट अंसर है ए दा इंडियन मेत्रोलाजिकल डिपार्टमेंट इस लुकेटेड इन वीच सिटी देखो मेट्रोलाजिकल डिपार्टमेंट है जो मौसम भी पागा जो एक इस city देविच लुकेट है तो एदा हैड़कोर्टर है जी न्यू दिल्ली देविच इस question the right answer है ए और जो ए डिपार्टमेंट है एक कदो बनें सी तो अठारा सुप यत्र विच ए डिपार्टमेंट बनें सी और इसा हैड़कोर्टर तो अनुपनेगा न्यू दिल्ली दा इंद्रा गांधी कैनल इस रिलेटेट विच टू स्टेट्स देखो जो इंद्रा गांधी कैनल है जो इंद्रा गांधी नहर है एक इनना दो स्टेट नो डील कर दी है ठीक है तो इंद्रा गांधी कैनल जेड़ी है ए पंजाब एंड रजस्थान जो है इनना नो डील कर राजस्थान कैनाल ही सी जो के दो नुमंबर उनी सो चरासी नू ए नाम चेंज करके दा इंद्रा घंती कैनाल जिड़ा है ओ रख्या गया सी तो इस कोश्चिन दा राइट अंसर है बी तो थेंक यू फॉर वाचिंग प्लीज मेरे चैनल स्टडी फॉर जी के नू कर लो बेल आइकन प्रेस कर लो तान जो आपडेट समेसर मिल सके और इस सीरीज दियां वीडियो देखली मेरे इनाल जुड़े दो तो थेंक यू